नमस्कार मैं हूँ गितिका पांडे और आप देख रहे हैं मद्धप्रदेश का नमबर वन न्यूस चैनल क्लीन न्यूस एमपी चलिए देखते हैं मद्धप्रदेश की सभी शाम तक की मुख्या खबरे फटाफट अंदास में मद्ध प्रदेश में लोक परिवहन प्रणाली को बेतर बनाने और शहरी इलाकों में सुवधायं प्रदान करने के उद्धेश से 20 नगरिया निकायों में परिभन कंपनीज का गठन किया गया ये कदम शहरी विकास और आवास भाग की विभनी योजनाओं के तहट उठाया गया है सदकरन्वे और सुरंग निर्मांट सहेद बुनियादी धाँचे होंगे मस्बूत परियावर्ण के अनुकूल होंगे रीलवे में इकली बंपर भर्तियां 34 अक्टूबर से पहले करे आवी दर रेलवे में सरकारी नौकरी पाने का सुनेरा मौका है उत्तरमदे रेलवे कोंकन रेलवे कॉर्पुरेशन लिमिटेड और रेलवे रिकूटमेंट सेल वेस्टरम रेलवे ने विभिन पदों पर बंपर भरतिया निकाली हैं योग्यों और इच्छोक उमीदवार अक्ट्यूबर तक जाकर आवेदन कर सकते हैं आवेदन करने के लिए उमीदवारों के निर्धारिता यूसीमा नियूंतम 18 वर्ष और अधिक्तम 36 वर्ष है सदसिता महाभियान में शामेर सीम डॉक्टर मोहन यादव बोले ये जन्ता का विश्वास है बारते जन्ता पार्टी की सदसिता अभियान का पहला चरण आजपूरा होने जा रहा है मंद्र प्रदेश भाजपा का एक ये कारेकरता 100-100 ने सदस्ते बनाने के लक्षे के साथ 64,871 तर बूत पर है मुक्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव राज़धानी भुपाल की नरेला विधान सभा में सदसिता महाभियान में शामिल हुई एम पी में 10,000 से जादा फार्मसिस्ट की कमे खाली पोस्त नहीं भर रहा स्वास्ते विभाग मंत्र प्रदेश में स्वास्त्विभाग के प्रिशास की ए 10,267 किंद्रे संचाले थे यहां भी तक फार्मसिस्ट की भरती नहीं हो सकी जबके इन स्वास्त केंद्रों में 126 प्रकार की दवाव का वितरन और संधारन किया जाता है वर्तमान में इन उप्स्वास्त केंद्रों में गयर फार्मसिस्ट की मदद ली जा रही है दिवाली से पहले आएगी अच्छारवी किष्ट नियमानूसर पहली किष्ट अप्रेल जलाई, दूसरी किष्ट अगस से नवंबर और तीसरी किष्ट दिसम्बर से मार्ज के भी जारी होती है ऐसे में अच्छारवी किष्ट अक्टूबर में जारी होने की संभावना है अलाकि फाइनल तारीक को लेकर आधिकारी पुष्टी होना बाकी है सभी संस्थागत भूमीधारक के सियोजना का फाइदा नहीं ले सकते पांचवी आटवी के परिक्षा के संदर में दिशा निरदेश जारी अधिभार अंको का ये होगा फॉन्मिूला इसकूष शिक्षाप विभाग के राजे शिक्षा की इंदर दौरा शैक्षिनिक 720-425 प्रोदेश की समस्थ शास्किय शाला हो मानेता प्राप्त अशास्किय वा अनुदान प्राप्त शाला हो और डाइस कोर्ट प्राप्त मदर्सों में कक्षा प्माचपी और आठवी में अध्यनरत, बच्चों के लिए NCERT द्वारा निर्धारेत, पाचे पुस्तकों और पाचे क्रम के आधार पर परिक्षा कराने के दिशा निर्देश चारी कर दिये गए हैं 24 लाग से अधेक लाडली बहनों को 4500 रुपे में रसोई गैस सिलेंडर का लाप मुख्यमंतरी लाडली बहना योजना के लाबारती बहनों के लिए खुशकबरी है, नियम के तहट योजना की अगले किष्ट अक्टूबर में आएगी इसके तहर फिर से 1250 रुपे एक दशमलों दोनों करोड लाडली बहनों के खाते में भीजे जाएंगे इसके अलावा पात्र लाग को लाडली बहनों को 4500 रुपे में गैस रिफिल कराने का लाप मिलेगा MPK 28 वे चीफ जस्टिस बने जस्टिस कैट हर्याना में कैता जली के रहने वाले जस्टिस सुरेश कुमार कैट ने मदरप्रदेश के 28 वे चीफ जस्टिस के तौर पर शपत ली है राजपाल मंगु भाई पटेन ने राजभवन में आयोजितिक कारिक्रम में उनको शपत दिलाई मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादा पूर मुख्यमंत्री दिगविजा सेंग पूर ग्रेमंत्री नरोत्तम मिश्रा मुख्य सचे वीरा राणा सहीत और भी कई नेता और अधिकारी इस मौके पर मौचूद रहे इंद्वारों जैन समय तिकत्य जिलो में तेज दस में भारी बारिश का अलर्ट मद्यप्रदेश में लो प्रेशर एरिया के असर से अगले तीन दिन तेज बारिश का दौर बना रहेगा नर्मदापुरम की पिपरिया और वाला घा में बुद्वार सुभे से बारिश हो रही है मौसम विभाग ने इन दौरों जैन समय तिकत्य जिलो में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया दस जिलो में भारी बारिश का अलर्ट है तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरे रोजाना ऐसे ही मध्यप्रदेश से अबडेट रहने के लिए क्लीन न्यूज एमपी को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भूलें धन्यवाद